मई 12 2006 एक रियल एस्टेट कंपनी अपने IPO लेके आ रही है और पूरी दुनिया इसके लिए बावली हो रही है। Everyone literally wants to have a piece of it. क्यों? बिकॉज ये अब तक की सबसे रॉक सॉलिड IPO होने वाली है। लेकिन एक पार्टी है जो नहीं चाहती है कि ये इधर आए, ये राइवल ग्रुप है। और क्यों नहीं चाहती? वो क्यों इसलिए नहीं चाहती है बिकॉज उसे पता है अगर इन लोगों का IPO आ गया तो there is a high possibility कि ये सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल और सबसे ज़्यादा पावरफुल कंपनी हमारी देश की हो जाएगी। दूसरा रीज़न इसलिए बिकॉज ये उस समय के fourth richest families of our country में से IPO आने वाला था। आफ्टर अंबानीज, मित्तल्स एंड टाटाज, इन्हीं लोगों का नाम आता था जिनका IPO आ रहा है। गेस कर पाए हो कौन से रियल एस्टेट की बात कर रहे हैं तो कमेंट्स में ज़रूर लिखना। दोस्तों, इस IPO के लेके इतने ज़्यादा विवाद हुए, इस IPO के बाद इतने सारे लोग बर्बाद हुए कि आप जान के हैरान हो जाओगे। आज भी ऑलमोस्ट 15-16 साल बाद भी IPO के जो इनिशियल इन्वेस्टर्स थे उनने अपना पैसा आज तक कवर नहीं किया है। जानना चाहोगे ये एग्जैक्टली हुआ क्या था और इसके पीछे जो सारी चीज़ें चली और आज भी ये चीज़ें चलती, आप जान के हिल जाओगे। ऑब्वियसली मोडस ऑपरेंडी थोड़ी बदल गया, लेकिन आप में से काफ़ी सारे लोग दिन भर कंगारू की तरह नाचते रहते हो IPO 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 IPO, ये उनके लिए मस्ट वॉच है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, करीब 2005-2006 की बात है जब बेबी के सर्वेलियंस रेडार पे अचानक से बहुत सारे ऑफ मार्केट ट्रांजैक्शंस आते हैं। ये ऑफ मार्केट ट्रांजैक्शंस मतलब जो डायरेक्ट हमारे मार्केट में नहीं लेते, ऑफ द मार्केट लेते हैं, बट शेयर्स का अदला बदली। अब यहां पर हैरानी की बात यह है कि ये सारे ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं एक IPO के पहले। तो जाहिर सा सवाल है कि अलॉटमेंट के बाद हर व्यक्ति एटलीस्ट वेट करता है listing gains का। सारे एचएनआई, सारे बड़े लोग वेट करते हैं लिस्टिंग का, लेकिन यहां पर क्या हो रहा है, लिस्टिंग के पहले ही अदला बदली हो रही है। जब इस चीज पे और इन्वेस्टिगेशन की जाती है तो एक इंटरेस्टिंग चीज पता लगती है। वो क्या? इनको इंटरेस्टिंग चीज़ ये पता लगती है कि अचानक से हज़ारों लाखों अकाउंट्स को जो शेयर्स अलॉट किए गए हैं, जो इसकी लिस्टिंग होने वाली है कुछ दिनों बाद, वो अचानक से अपने शेयर बेच रहे हैं और सारे शेयर गिने चुने कुछ 5-6 अकाउंट्स में जा रहे हैं। तो इस पे बेबी के दिमाग में ये सवाल उठने लग जाता है कि भाई अभी तक प्राइस डिस्कवरी भी नहीं हुई है, अभी तक ये भी नहीं पता कि listing gains किस में होगी, तो क्यों रिटेल लोग, ये सारे रिटेल अकाउंट्स थे, ओके। तो जैसे आप जब भी IPO में अप्लाई करते हो तो दो तरीके के अकाउंट्स होते हैं, एक रिटेल अकाउंट होता है, एक एचएनआई अकाउंट। तो ये रिटेल अकाउंट, तो उनके दिमाग में ये सवाल उठता रहता है कि भाई ये रिटेल लोग प्राइस डिस्कवरी का भी वेट क्यों नहीं कर रही हैं, अचानक से क्यों इन 3-4 अकाउंट में भेज रहे हैं? वो इसलिए बेच रहे हैं क्योंकि ये अकाउंट्स रिटेल के हैं ही नहीं।
लाखों के शेयर, करोड़ों के शेयर कॉर्नर कर दिए गए हैं, रिटेल को अलॉटमेंट ही नहीं मिली है, और ये खुद अकाउंट से ऑपरेटर्स और स्पेक्यूलेटर्स के। अब आप सोच रहे हो कि ये कैसे पॉसिबल है? ये ऐसा पॉसिबल है कि इसके पीछे बहुत बड़ा बहुत बड़ा प्लान बनाया गया। कैसा? अब ध्यान से सुनिए। तो यहां पर एक मिसेस पांचाल नाम की एक व्यक्ति है, मिसेस पांचाल, जी हाँ, लेडीज भी ऑपरेटर हो सकती हैं। ये मुझे याद दिलाता है दंगल का वो फेमस डायलॉग,
हमारी चोरियां चोरों से कम है।
जी हाँ। तो मिसेस पांचाल, यहाँ पर इनका पूरा माइंड चलता रहता है। तो ये क्या करती हैं, ये बहुत सारे पहले बैंक अकाउंट्स खुलाती हैं बैंक्स के साथ हाथ मिला के। तो जी हाँ, याद रखिए, हमारे देश में जितने भी बड़े-बड़े फाइनेंशियल स्कैंडल्स होते हैं वो बिना बैंक की सहायता के नहीं हो सकते। तो बैंक्स के साथ वो पहले तो बहुत सारे बैंक अकाउंट खोलती हैं। अब यहाँ पर जाहिर सी बात है कि वो हर जगह तो अपना फ़ोटो नहीं लगा सकती हैं, तो यहाँ पर इनका दिमाग देखो, इनका खुद का एक फ़ोटो स्टूडियो भी था। तो ये पेपर में, अखबारों में ऐड निकलवाती हैं कि बॉस जो भी मेरे इधर आके फोटो खिंचाएगा उसको दो फोटो मुफ्त, मतलब उसकी दो कॉपीज बिल्कुल मुफ्त, इनफैक्ट इनिशियल फोटोज भी फ्री। और दोस्तों आपको तो पता, हमारे देश में फ्री शब्द यूज कर लिया तो
भैया
सब बावले हो जाते हैं। तो यही चीज हो गई, फ्री शब्द करते ही लोग टूट पड़े। अब उनको क्या पता था उनके फोटोज का क्या इस्तेमाल किया जाएगा। उन्हीं फोटोज के थ्रू बैंक्स के साथ लॉबिंग करके धनाधन बहुत सारे अकाउंट्स खुलाए गए। अब इंटरेस्टिंग चीज़ यह है कि उस समय में, मतलब हम अर्ली 2000 की बात कर रहे हैं, 2000 2005, पैन कार्ड में जब तक आपके 50,000 के ऊपर का ट्रांजैक्शन नहीं होता तो, तो बहुत हार्ड एंड फास्ट कोई इतना ज़्यादा नहीं देखता था। इनफैक्ट आप डीमैट पे भी अप्लाई कर सकते थे। तो इनने क्या किया, बोले पैन कार्ड तो अब अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि इन लोगों को पता लग जाएगा, इनके सिग्नेचर के बिना पैन कार्ड तो अप्लाई नहीं कर सकते इन नाम के। तो इनने वापस सूझबूझ लगाया, इनने बोला पैन कार्ड तो नहीं लगा सकते, डीमैट खोलने के लिए क्या कर सकते हैं, उनके रिकॉर्ड के लिए एटलीस्ट पैन का फॉर्म चाहिए होगा, उनका फॉर्म के लिए तो हम एटलीस्ट क्या करते हैं, पैन के फॉर्म डाउनलोड कर लेते हैं। उस टाइम पे थोड़ा सा रेगुलरिटी इरेगुलरिटी रहती थी और उसी तरह तो फाइनेंशियल सिस्टम धीरे धीरे संभला है। देखिए सिंपल सा चीज़ है, भारत में भारत में आज अगर कांड होगा तो बाय 2030 हमारे रेगुलेटर्स और बाकी सारे लोग संभल जाएंगे और फिर कुछ चेंजेस होंगे। तो 10-10 साल के गैप में हमारा देश सुधर जाता है, थोड़ा बहुत सुधर जाता है। I mean तो पॉइंट है कि वहां पर ये चीज़ हुई। फिर इनने हाथ मिलाया एक ब्रोकर के साथ। ब्रोकर कौन?
आरबी।
अगर एक चीज़ नोटिस करोगे आप लोग तो जितने भी कांड, जितने भी घोटाले होते हैं ना, उनकी हिस्ट्री कहीं ना कहीं होती है। अभी मैं इनकी भी इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊंगा, इनने किन किन IPOs में भी पैसा लगाया था और उनके स्टेट आप जाके देखना बाद में क्या हुआ।
तो ये चीज़ हो गई। तो दूसरी चीज़, इनने कार्वी को यही वाले बैंक अकाउंट्स दिखा दिखा के डीपी सारे कार्वी के अलग अलग सब्सिडरी में बना के अप्लाई कर दिया। तो बैंक अकाउंट्स दूसरों के नाम है, उनको पता भी नहीं है। अच्छा, इनके पास दूसरा तरीका भी था। इनने क्या बोला, फोटो वालों का तो खींचते हैं लेकिन थोड़ा मिक्स रखते हैं, कल को कुछ किसी को डाउट होगा कि भाई हम सभी के फोटो आ रहे हैं। तो उनने दूसरी चीज़ पता है क्या की, उस समय पे मैट्रीमोनियल वेबसाइट अचानक से चालू हो गई थी जिस पे फोटोज़ फ्रीली अवेलेबल थे। ये सिंपल से जाते थे, अपनी आईडी बनाते थे, मैट्रीमोनियल से फोटो निकालते थे और उनके नाम अता पता सब मैट्रीमोनियल पे रहता था और बना देते। मतलब जस्ट इमेजिन गाइस, ये एक बहुत सीरियस चीज़ भी बताती है कि जो आप लोग फ्रीली, और ये मेरी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ बुरा मत मानिएगा, लेकिन ये यंगस्टर स्पेसिफिकली गर्ल्स और लेडीज़ से भी रिक्वेस्ट है। I know आप लोग काफ़ी ज़्यादा सोशल प्लेटफॉर्म पे जाते हैं एंड अटेंशन पाना किसको नहीं पसंद है यार, सबको, आपको है, मुझे, सबको पसंद है। लेकिन अटेंशन पाने के लिए आप लोग कुछ तस्वीरें डालते हैं या जो भी, I hope आप समझ रहे हैं, प्लीज़ वो ज़्यादा मत कीजिए, बुरा लगे तो क्षमा चाहता हूँ, लेकिन मत कीजिए, because इसका किस तरह से मिसयूज़ हो सकता है आज के ज़माने में आप और मैं भी नहीं जानते, because बड़ी बड़ी कंपनीज की चीज़ साथ लीकेज हो रहे हैं बड़े बड़े चीज़ों, तो आप प्लीज़ इस चीज़ को समझिए। सो सॉरी अगर किसी को बुरा लगा। तो coming back to the point, यहाँ पर एग्जैक्टली ये चीज़ हो गई कि अ, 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 पांचाल जी ने, पांचाल मैडम ने, जो कि ऑब्वियसली एक ऑपरेटर की वाइफ हैं, स्कैमस्टर बोल लो उस समय पे, तो, तो इनने ये सारा चीज़ जुगाड़ कर लिया, तो अकाउंट्स बन गए। अब नेक्स्ट इनका स्टेप क्या रहता था, ये नेक्स्ट स्टेप ये रहता था कि ये सारे अकाउंट से IPOs के अंदर अप्लाई करते थे, ये हो गया नेक्स्ट स्टेप। और वो भी ये सारे अकाउंट्स रिटेल अकाउंट्स है तो रिटेल के थ्रू करते थे, और प्लस खुद के भी उससे कर देते थे, मतलब अपना एच एन आई अकाउंट से भी कर देते। नेक्स्ट स्टेप, प्रमोटर के साथ मिलके इनकी धंधली रहती थी कि भैया प्रो राटा के बेसिस पे भी हमको होना चाहिए, इन्वेस्टमेंट बैंकर के साथ भी इनका बैठा होना था। तो कभी आपने नोटिस करा है, बहुत बार बहुत सारे लोग IPOs में अप्लाई करते थे लेकिन उनको नहीं मिलता था। आधे समय तो आपको पता भी नहीं चलता होगा कि शायद आपका निवाला कोई और खा गया, ऐसा भी होता है। कभी आपको ऐसा डाउट हुआ है तो कमेंट्स में लिखना कि हाँ यार मेरे को तो कभी IPO नहीं मिलता, पता नहीं क्या होता है, तो ये जरूर लिखना। तो ये चीज़ होती थी। अब सीन क्या होता था, सीन ये होता था कि ये छोटे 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 जो 10 लाख 15 लाख अकाउंट खुले गए हैं जिससे अप्लाई किए गए, जिसमें से 5 लाख को अलॉटमेंट मिली है, लिस्टिंग के पहले ही ये 5 लाख अकाउंट से धीरे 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 के ऑफ मार्केट ट्रांजैक्शंस इनके मेन अकाउंट में हो जाते थे। मतलब डमी अकाउंट्स के सारे शेयर अब धीरे धीरे, जो इनको प्राइस से तो मतलब नहीं है। देखो रिटेल को लॉस का कब डर होगा, जब उसको प्राइस से कुछ लेना देना, उसको प्राइस पता है। इधर तो रिटेल का कोई सीन ही नहीं है ना, सारे अकाउंट अपने ही है। मतलब एक तरीके से मैंने ही अपने 100 अकाउंट खुलाए, अलॉटमेंट मिला और मैं अब सारे अकाउंट सारे अपने इसमें शिफ्ट करना हूँ, तो इनका सिंपल सा था। और लिस्टिंग गेन के दिन मस्त पैसा छापो, उनको पता है कि इसमें इतना क्या लिस्टिंग है, क्योंकि उठना बैठना है प्रमोटर वमोटर इन सब के साथ, और सारा गेम खेल गए।
तो दोस्तों इस तरह से भी IPO में बड़े-बड़े स्कैंडल्स, और ये अभी नहीं, 2003 से 5 के बीच में 21 केसेस, 21 केसेस निकले थे पकड़े जाने के पहले। 7-8 साल में बेबी पकड़ लेती है। इवन ये जो रियल एस्टेट कंपनी, अब मैं उस रियल एस्टेट कंपनी का भी बताता हूँ। रियल एस्टेट कंपनी के ऊपर एलिगेशंस लगे, एलिगेशंस कुछ इस तरह के लगे कि भाई इन लोगों ने बहुत सेंसिटिव इंफॉर्मेशन अपने IPO के पहले छुपाई। ध्यान से सुनिए, बिकॉज ये चीज़ें आपको IPO की क्वालिटी को जज करने में भी हेल्प करेंगी। काफ़ी सारे लोगों को लगता है कि कहानी बता रहा है, कहानी नहीं, मैं आपको अलर्ट कर रहा हूँ काफ़ी चीज़ों से जिससे कि आप एक्सपीरियंस से सीखो। जो एक्सपीरियंस जो बाकी लोगों ने सहा है वो आप ना सहो, इसलिए मैं ये चीज़ें बताता हूँ। तो coming back to this thing, आप, अ, तो जो रियल एस्टेट पे ये एलिगेशंस लगे कि पहली चीज़ तो ये कॉर्नर वाली चीज़ तो लगी थी, ठीक है। दूसरी चीज़ बहुत सेंसिटिव इंफॉर्मेशन इनसे छुपाए गए। किस तरह से ये इनने क्या किया, सुदीप्ति, शालिका, फेलिसाइट, इस तरह की इनकी सब्सिडरीज थी जिसके बारे में इनने इंफॉर्मेशन पब्लिक डोमेन से IPO आते वक्त हटाया गया, दिखाया नहीं। इनमें से कुछ कंपनीज पे एफआईआर चल रहे थे और कुछ कंपनीज में मनी लॉन्ड्रिंग के भी केसेस चल रहे थे। इन शॉर्ट, कंपनी जब IPO लेके आती है तो वो अपना पूरी तरीके से मेकओवर करने के चक्कर में बहुत सेंसिटिव इंफॉर्मेशन हटा देती है और वो आपको और मुझे नहीं पता रहता है। दूसरी चीज़ ये पता लगी कि काफ़ी सारे fund managers, mutual fund managers, TV analyst, ये सारे मिली भगत थी जो आप लोगों को रिकमेंड कर रहे थे बाय करो बाय करो, ये सबसे बेस्ट है, वो हाइप मचाते हैं। तो दोस्तों इस तरह काफ़ी सारे लोग इस IPO में फंसे। आपने देखा मास्टरमाइंड कैसे चला पंचाल जी का, आपने देखा किस तरह even the companies get associated. अब ये क्यों पकड़ उस समय क्यों नहीं पकड़ में आते हैं, क्यों बेबी 7-8 साल बाद 10 साल बाद इन लोगों को पकड़ती है? इन पे इनके जो रियल एस्टेट कंपनी है इस पे करीब करीब आई थिंक सो 84-85 करोड़ रुपीस की बाद में पेनल्टी भी लगी because of all these irregularities, और इन पे तो बहुत सारा, इनफैक्ट बाद में पता चला रॉबर्ट कोई रोबोट था उसके साथ भी इनका कोई घोटाला था, समझ गए हो तो कमेंट्स में लिख देना। तो, अ, ये भी हुआ। तो आपको समझना है कि बहुत सारी इस तरह की चीज़ें होती हैं। तो अब इस पे मेरा क्या टेक है, देखो ये सब तो हो गया, अब मैं इस पे क्या समझता हूँ, मैं अपना क्या ट्रीट करता हूँ। पहली चीज़, मैं उसी IPO में अप्लाई करता हूँ, लिसन केयरफुली, उसी IPO जिसका या तो मैंने कभी सर्विस यूज़ किया, या तो मैं उसको जानता हूँ, या तो मैंने आस पड़ोस में यूज़ होते हुए देखा है। पहली चीज़, फॉर एग्जाम्पल अगर डी मार्ट है तो ठीक है, फाइन, अलॉटमेंट मिला नहीं बात अलग है, बट करेंगे। एलआईसी आएगा करेंगे, बीएसई यस, एनएसई यस। लेकिन जो ये बहुत रैंडम रैंडम आप हर चीज़ में एक्साइट हो रहे हो, सर इसमें कर दें क्या, वो उसमें कर दें क्या, ये टीवी वाले ने बोला, हो सकता है, हो सकता है 70% उनके listing gains में सक्सेस होगा, लेकिन दो चीज़ें हैं, सिंपल सी बात है। देखो माता रानी की इतनी कृपा नहीं रहती कि हमको सारे अलॉटमेंट मिले, मेरे को तो 70-80% अलॉटमेंट मिलते ही नहीं है, पहली चीज़ तो ये है। तो मैं खामो खाम उधर 1-2 महीने के लिए क्यों अपना पैसा ब्लॉक करूँ, उससे बेटर बढ़िया अपनी इन्वेस्टिंग ट्रेडिंग से कमाई हो रही है, शांतिपूर्वक वो करूँ। पहला रीज़न तो ये। दूसरी चीज़ है, मैं जस्ट बिकॉज एक IPO आ रहा है उस पर क्यों अप्लाई करूँ, क्यों ना मैं बेस्ट IPOs पे ही करूँ कि भाई मिले तो भी मेरे को एक राहत है ना भाई कि भाई शांति से सो तो रहा हूँ मैं आराम से, मेरे को ये तो नहीं है अगले दिन डिस्काउंट में आ गया, अगले दिन ये आ गया, ऊपर से पैसा इतने दिन ब्लॉक रहा, प्लस उसके बाद काफ़ी लोग रहते हैं पैसा इतना दिन ब्लॉक रहा उसके बाद नीचे। तो याद रखिए सिर्फ स्टेलर ही नहीं, वही प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज जिसको मेरे को पता है, मैं कंपनी के प्रोस्पेक्टस पे ब्लाइंडली बिलीव नहीं कर सकता हूं। क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि वो चीज़ें रिग्ड होती हैं, बहुत बार रिग्ड होती हैं। That is number one. Second चीज़ है, मैं अगर अप्लाई भी करता हूं तो मैं 50 टू 60% अपने गेन्स listing gains पे बुक कर लेता हूं। क्यों? हिस्टोरिकली आप देखोगे 15 साल का एवरेज, 15 इयर्स का, मैं एक दो साल की नहीं बोल रहा हूँ, 15 इयर्स का, तो आपको रियलाइज होगा कि मैक्सिमम IPOs, मैक्सिमम IPOs जिसको बहुत ज़्यादा परफॉर्म करना है वो listing gain से ही परफॉर्म करने लग जाती है बैक टू बैक, जिसको नहीं करना होता है वो वहीं पे इंडिकेशन दे देती है। तो listing gains में एटलीस्ट अपना कैपिटल प्रिजर्व कर लो और बाकी जितना आपको रखना है रखो, नहीं रखना है मत रखो। ये मेरा पर्सनल व्यू, मैं तो भैया 60-70% जितना हो सकता है मैं listing gains पे निकल जाता हूँ, अगर गलती से कोई मिल भी गया, बाकी चीज़ें अपन चलने देते हैं। तो ये दूसरी चीज़ है। तीसरी, अगर किसी IPO का बहुत ज़्यादा हाइप्ड है और वो बहुत कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री से आ रहा है, आप कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री मतलब जहां बहुत ज़्यादा पैसा लगेगा, तो एक कॉमन सेंस लगाओ ना, ज़मीनों में बहुत पैसा लगता है, पावर सेक्टर में बहुत पैसा लगता है, तो इस तरह बहुत ज़्यादा अगर पैसा लग रहा है तो ऑनेस्टली दोस्त मैं तो उसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं रहता हूँ। एंड अगर थोड़ी ये छोटी छोटी मगर
मोटी बातें जो।
वो अपने शक्तिमान भाई साहब बोलते हैं, अगर उस पर ध्यान दिया जाता ना तो बहुत लोग rpower से बच जाते। कैपिटल इंटेंसिव था, 15 लाख की रेवेन्यू पे ये भाई साहब IPO लेके आ गए, तो जिसके लिए लोगों ने 4000 5000 करोड़ का वैल्यूएशन ग्रे मार्केट में दे दिया था। तो पहली चीज़ वो हो गई। दूसरा, आप डीएलएफ के भी केस में ले लो, केस में भी ले लो, तो वहाँ पर भी <laughs> यही चीज़ हो गई। जो लोग समझ गए हैं कि मैं क्यों हंसा <laughs> वो कमेंट्स में लिख देना। तो इस तरह से ये दो तीन चीज़ें आप ध्यान से इस चीज़ को समझ के और उस हिसाब से निवेश करो। दोस्तों आप लोग बड़े प्यारे हो और अपने सारे टारगेट पूरा कर देते हो। अगला वीडियो और भी इंटरेस्टिंग होने वाला है और एज यूजुअल हम 10,000 लाइक्स का टारगेट रख रहे हैं। 10,000 लाइक्स का टारगेट हो गया तो आपका नेक्स्ट वीडियो आ जाएगा। आशा करता हूँ कुछ नई चीज़ आपने यहाँ पे सीखी है। मेरा उद्देश्य डराने का नहीं है, डराने का होता तो कल वो मोटिवेशनल वीडियो में नहीं डलता। अगर आपने नहीं देखा तो जाके प्रीवियस वीडियो देख लीजिए। तो पॉइंट है, मैं एक बैलेंस्ड व्यू देना चाहता हूँ। इनफैक्ट मैं बहुत जल्दी एक interesting concept Warren Buffett sir के ऊपर भी कुछ वीडियो लाना चाह रहा हूँ। अगर आप जल्दी चाहते हैं तो कमेंट्स में लिखिएगा वॉरेन बफेट, अगर हेज फंड चाहते हैं तो हेज फंड लिखिएगा, और अगर चाहते हैं स्कैम एंड ऑपरेटर्स तो वो लिखिएगा। बिकॉज जितने ज़्यादा कमेंट्स होते हैं, देखिए आपने नोटिस किया होगा जिस हिसाब से कमेंट्स आते हैं उस बेसिस पे नेक्स्ट वीडियो आता है। तो आपको जिस पे चाहिए, देखिए हर वोट काउंट करता है, तो बिल्कुल लिखिए। आशा करता हूँ कुछ नया चीज़ सीखा है। Till then keep learning, keep growing, keep investing, keep trading.